ओम शांती मुरुली का तारिक है 28-8-2019 मीटे बच्चे या ब्रह्मा है सत्गुरु की दर्बार इस ब्रुकुटी में सत्गुरु विराजमान ही वही तुम बच्चों की सद्गती करते हैं प्रश्न बाप अपने बच्चों को किस गुलामी से चुडाने आये हैं उत्तर इस समय सभी बच्चे प्रकृती और माया के गुलाम बन गये हैं बाप अभी इस गुलामी से चुडाते हैं अभी माया और प्रकृती दोनों ही तंग करते हैं कभी तूफान कभी फैमन हैं फिर तुम ऐसा मालिक बन जाते हो जो सारी प्रकृती तुमारी गुलाम रहती हैं माया का वार भी नहीं होता ओम शांती मीटे मीटे रुहानी बच्चे समझते हैं कि सुप्रीम बाप भी हैं सुप्रीम शिक्षक भी हैं वाँ विश्व के आदी मध्य अंत का राज समझाते हैं फिर सुप्रीम गुरू भी है तो यहां हो गई सत्गुरू की दर्बार दर्बार होती है ना गुरू की दर्बार वाँ हैं सिर्फ गुरू की सत्गुरू है नहीं श्री श्री 108 कहलाएंगे सत्गुरू लिका हुआ नहीं होगा वो लोग सिर्फ गुरू ही कहते हैं यां है सत्गुरू पहले बाप फिर तीचर फिर सत्गुरू सत्गुरू ही सद्गती देते हैं सत्युक त्रेता में तो फिर गुरू होते नहीं क्यूंकि सब सत्गती में हैं एक सत्गुरू मिलता है तो बाकी सब गुरूओं का नाम कलास हो जाता है सुप्रीम हुआ सब गुरूओं का गुरू जैसे पतियों का पती कहते हैं ना सबसे उंच होने के कारण ऐसे कहते हैं तुम सुप्रीम बाप के पास बैटे हो किसलिए बेहत का वर्सा लेने यहां है बेहत का वर्सा बाप भी है तो शिक्षक भी है और यहां वर्सा है नई दुनिया अमर लोग के लिए वैसलेस वर्ड के लिए वैसलेस वर्ड नई दुनिया को विश्यस वर्ड पुरानी दुनिया को कह जाता है सत्युक को शिवाले कह जाता है क्योंकि शुबाबा का स्तापन किया हुआ है विश्यस वर्ड रावन की स्तापना है अभी तुम बैटे हो सत्गुरु की दर्बार में या सिर्फ तुम बच्चे ही जानते हो बाप ही शांती का सागर है वहां बाप जब आए तब तो शांती का वर्सा दे रास्ता बताए बाकी जंगल में शांती कहां से मिलेगी इसलिए हार का मिसाल देते हैं शांती तो आत्मा के गले का हार है फिर जब रावन राज्य होता है तब अशांती होती है उनको तो कहा जाता है सुकदाम, शांती दाम वहाँ दुख की कोई बात नहीं महिमा भी सदयु, सत्गुरु की करते हैं गुरु की महिमा कभी सुनी नहीं होगी ग्ञान का सागर, वहाँ एक ही बाप है ऐसे कभी गुरु की महिमा सुनी है? नहीं वाँ गुरु लोग जगत के पतित पावन हो नहीं सकते वाँ तो एक ही निराकर बेहत के बड़े बाबा को कहा जाता है तुम अभी संगम उपर कड़े हो एक तरफ है पतित दुनिया पुरानी दुनिया दूसरे तरफ है पावन नई दुनिया पतित दुनिया में गुरु देर है आगे तुमको इस संगम युग का पता नहीं था अब बापने समझाया है या है पुरशोतम संगम युग इसके बाद फिर सत्युग आना ही चक्र फिरता रहता है या बुद्धी में याद रहना चाहिए हम सब बाई बाई हैं तो बेहत के बाप से वर्सा जरूर मिलता है या कोई को पता नहीं कितने बड़े बड़े पोजिशन वाले मनुश हैं परन्तो जानते कुछ नहीं बाप कहते हैं मैं तो तुम सबकी सद्गती करता हूँ अभी तुम सेंसिबल बने हूँ पहले तो कुछ भी पता नहीं था इन देवताओं के आगे जाकर तुम कहते थे हम सेंसलेस हैं हमारे में कोई गुण नहीं है आप तरस करो अब या देवताओं के चित्र तरस करेंगे क्या या जानते ही नहीं रहम दिल कौन है कहते भी हैं वो गाड़ फादर रहम करो कोई भी दुख की बात आती है तो बाप को जरूर याद करते हैं अभी तुम ऐसे नहीं कहेंगे बाप तो विचित्र है वाँ सामने बैटे हैं तब तो नमस्ते करते हैं तुम सब हो चित्रदारी मैं हूँ विचित्र मैं कभी चित्रदारन नहीं करता मेरे चित्र का कोई नाम बताऊ, बस शुबाबा ही कहेंगे मैंने या लोन लिया है, सोबी पुराने ते पुरानी जुत्ती उसमें ही मैं आकर प्रवेश करता हूँ इस शरीर की महिमा कहा करते है या तो पुराना शरीर है एडाप्ट किया है, तो महिमा करते है क्या, नहीं या तो समझाते हैं, ऐसे ता, अब फिर मेरे द्वारा गोरा बन जाएगा अब बाप कहते हैं, मैं जो सुनाता हूँ, उस पर जड़्च करो अगर मैं राइट हूँ, तो राइट को याद करो उनका ही सुनो, अन्राइटियस सुनो ही नहीं उनको इविल कहा जाता है, ताक नो इविल, सी नो इविल इन आंकों से जो कुछ देखते हूँ, इनको बूल जाओ, अभी तो जाना ही, अपने गर, फिर वापिस अपने सुकदाम में आएंगे बाकी तो याँ सब जैसे की मरे पड़े एंप्रूरी है, ना याँ पुराने शरीर होंगे, ना याँ दुनिया होगी हम पुरिशार्त कर रहे हैं नई दुनिया के लिए, फिर वर्ड की हिस्ट्री जियोग्रफी रिपीट होगी तुम अपना राज्य बाग्य ले रहे हो, जानते हो, कल्प कल्प बाप आते हो, राज्य बाग्य देने तुम भी कहते हो, बाबा कल्प पहले भी मिलेते, वर्सा लियाता, नर्से नाराइन बनेते बागी सब एक जैसा मर्तबा तो नहीं पा सकते हैं, नंबर वार तो होते हैं, यां है spiritual university, spiritual father पढ़ाने वाला है, बच्चे भी पढ़ाते हैं, कोई principal का बच्चा होता है तो वाँ भी service में लग जाता है, स्त्री भी पढ़ाने लग जाती है, बच्ची भी अच्ची रीती पढ़े तो पढ़ा सकती है परन्तु वाँ दूसरे गर में चली जाती है, यहां तो काईदा नहीं है बच्चियों को नवक्री करने का, नई दुनिया में पद पाने का, सारा मदार है इस पढ़ाई पर इन बातों को दुनिया नहीं जानती, लिका हुआ है बगवान वाच हे बच्चों, मैं तुमको राजाओं का राजा बनाता हुँ, कोई मॉडल तोड़े ही बनाता हुँ जैसे देवियों के चित्र बनाते हैं, तुम तो पढ़कर वाँ पद पाते हुँ, वाँ तो मिटी के चित्र बनाते हुँ, पूझा के लिए यहां तो आत्मा पढ़ती हैं, फिर तुम संस्कार ले जाएंगे, जाकर नई दुनिया में शरीर लेंगे दुनिया कतम नई होती है, सिर्फ एज बदलती है, गोल्डन एज, सिल्वर एज, कापर एज, आईरन एज, सोला कला से चौदा कला, दुनिया तो वही चलती रहती है, नई से पुरानी होती है, बाप तुमको राजाओं का राजा बनाते हैं, इस पढ़ाई से, और कोई की ताकत नहीं, जो ऐसा पढ़ा सके, कितना अच्ची रीती समझाते हैं, फिर पढ़ते-पढ़ते माया अपना बना लेती हैं, फिर भी जितना-जितना जो पढ़ा हैं, उस अनुसार वहां स्वर्ग में जरूर आएंगे, कमाई जायेगी नहीं, अविनाशी ज्ञान का विना नहीं हो सकता, आगे चल, आएंगे, जाएंगे कहां, ये कही हटी है न, आते रहेंगे, समशान में जब मनुष्य जाते हैं तो, फिर बड़ा वईराग्य आता है, बस, या शरीर, ऐसे चोडने का ही, फिर हम पाप क्यूं करें, पाप करते-करते, हम ऐसे मर जाएंगे, ऐसे क्यालात आते हैं, इसको कहा जाता है, समशानी वईराग्य, समझते भी हैं, जाकर दूसरा शरीर लेंगे, परन्तो ज्ञान तो हई नहीं, यहां तो तुम बच्चों को समझाया जाता है, इस समय तुम कास मरने के लिए तैयारी कर रहे हो, क्यूंकि यहां तो तुम टेम्प पुराना शरीर चोड़, फिर नई दुनिया में जाएंगे, बाप कहते हैं, बच्चे, जितना तुम मुझे याद करेंगे, उतना पाप कड़ते जाएंगे, सहजते सहज भी हैं, तो डिफिकल्ट भी हैं, बच्चे जब पुरिशार्त करने लग पड़ते हैं, तब समझते हैं, माया की बड़ी युद्ध है, बाप कहते हैं, सहज है, परंतु माया दीवा ही बुझा देती है, गुलाब कावली की, कहानी भी है ना, माया बिल्ली, दीवा बुझा देती है, यहां सब माया के गुलाम है, फिर तुम माया को गुलाम बनाते हो, सारी प्रकृति तुमारी अंडर में रहती है कोई तूफान नहीं, फैमन नहीं प्रकृति को गुलाम बनाना ही वहां कभी भी माया का वार नहीं होगा अभी तो कितना तंग करती है गायन है न, मैं गुलाम तेरा वहां फिर कहते, तू गुलाम मेरा बाब कहते हैं, अब मैं तुमको गुलाम पन से चुडाने आया हूँ, तुम मालिक बंचाएंगे, वाँ गुलाम बंचाएंगे, जरा भी चूचा नहीं होगी, या भी ड्रामा में नून है, तुम कहते हो, बाबा माया बड़ा तंग करती है, सो क्यूं नहीं करेगी, इसको कहा ही जाता है, युद्ध का मैदान, माया को गुलाम बनाने के लिए तुम कोशिश करते हो, तो माया भी पचाडती हैं, कितना तंग करती हैं, कितने को हराती हैं, कईयों को एकदम का जाती हैं, हप कर लेती हैं, बल स्वर्ग का मालिक बनते हैं, परंतु माया को काती रहती हैं, उनके जैसे पेट में पड़े हैं, सिर्फ पुचाडी निकली हैं, बाकी सारा उनके अंदर हैं, जिसको दलदल भी कहते हैं, कितने बच्चे तुबन में पड़े हुए हैं, जरा भी याद नहीं कर सकते, जैसे कच्चिये का ब्रमरी का मिसाल हैं, ऐसे तुम भी कीडों को बूबू कर क्या से क्या बना सकते हों, एकदम स्वर्ग का परिजादा, सन्यासी बल ब्रमरी का मिसाल देते हैं, परन्तु वाँ कोई बूबू कर, बदलते तोड़े यी हैं, बदली होती है संगम पर, अभी याँ है संगम युग, तुम शूद्र से ब्रामन बने हों, तो जो विकारी मनुष्य हैं, उन्हों को त तुम ले आते हों, कीडे में भी कोई ब्रमरी बन जाते हैं, कोई सड जाते हैं, तो कोई फिर अदूरे रह जाते हैं, बाबा ने यां बहुत देखे हैं, यहां भी कोई अच्छी रीती पढ़ते हैं, ग्ण्यान के पंक जम जाते हैं, कोई को आदा में ही माया पकड लेती ह तो कच्छे ही रह जाते हैं, तो या मिसाल भी अभी के हैं, वंडर है ना, ब्रमरी कीडे को ले आकर आप समान बनाएं, या एक ही है जो आप समान बनाते हैं, दूसरा सर्प का मिसाल देते हैं, सत्युग में बस एक काल छोड, दूसरी ले लेते हैं, जट साक्षातकार होता हैं, अब शरीर छोडने वाले हैं, आत्मा निकल दूसरे गर्ब महल में बैटती हैं, या भी एक मिसाल देते हैं, गर्ब महल में बैटाता, उनको बाहर निकलने दिल नहीं होती थी, फिर भी बाहर आना तो है ही जरूर, अभी तुम बच्चे हो संगम युक पर, ज्ञान से ऐसे पुर्षोतम बनते हो, बक्ती तो जन्म जन्मांतर की, तो जिनोंने जास्ती बक्ती की हैं, वही आकर नंबरवार पुर्षार तनुसार पद पाएंगे, अभी तुमारी बुद्धी में सारा ज्ञान है, बाकी शास्त्रों का ज्ञान, कोई ज्ञान नहीं हो, वा तो है बक्ती, उनसे कोई सद्गती नहीं होती है, सद्गती माना वापिस गर जाना, गर में कोई जाता नहीं, बाप कुद कहते हैं, मेरे साथ कोई मिलता नहीं, पढ़ाने वाला साथ ले जाने वाला भी चाहिए न, बाप को कितना क्याल रहता है, पांच अजार वर्ष में बाप एक ही बार आकर पड़ाते हैं, तुम गड़ी गड़ी बूल जाते हो कि हम आत्मा हैं, या एकदम पक्का कर लो, हम आत्मा उनको बाप पड़ाने आये हैं, इसको कहा जाता है स्पिरिच्यल नालेज, सुप्रीम रूह, हम रूहों को नालेज द देते हैं, संसकार भी आत्मा में रहते हैं, शरीर तो कतम हो जाता है, आत्मा अविनाशी है, तो या ब्रम्मा की ब्रुकुटी है, सत्गुरु का दर्बार, या इस आत्मा का भी दर्बार है, फिर सत्गुरु ने भी आकर इनमें प्रवेश किया है, इसको रत भी कहते हैं, दर्बार भी कहते हैं, तुम बच्चे स्वर्ग के गेट कोल रहे हो श्रीमत पर, जितना अच्छी रीती पड़ेंगे, उतना सत्युग में उन्च पद पाएंगे, तो पड़ना चाहिए, टीचर के बच्चे तो बहुत होश्यार होते हैं, परन्तु कहते हैं न, गर की गंगा का रिगार नहीं, बाबा का देखा हुआ है, सारे शहर का किचडा गंगा में पड़ता है, फिर उनको पतित पावनी कहेंगे, मनुष्यों की बुद्धी देखो, कैसी हो गई हैं, देवियों को सज्जा कर, पूझा आदी कर, फिर डुबो देते हैं, कृष्ण को भी डुबोते हैं न, सो भी बहुत बे इज्जती से डुबोते हैं, बंगाल की तरफ डुबोते हैं तो, उपर में पावन रखकर भी डुबोते हैं, बंगाल में पहले रिवास्ता, किसी का प्राण निकलने पर होता था, तो उनको जट गंगा पर ले जाते थें, वहाँ पानी में डाल, हरी बोल, हरी बोल कर, मुक में पानी डालते रहते थें, ऐसे प्राण निकाल देते थें, वंडर है न, अभी तुम बच्चों की बुद्धी में, चड़ाई, उत्राई का पूरा ग्णान है, नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार, अच्छा, मीटे मीटे सिकिलदे बच्चों प्रती, मातपिता बाप तादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बा बाप तादा को याद प्यार और गुड मॉर्निंग, नमस्ते, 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 दारणा के लिए मुक्य सार, फर्स्ट पाइंट, बाप जो सुनाते हैं, वही सुनना है, और जड़्ज करना है कि रैट क्या है, रैट को ही याद करना है, अन्रैटियस बात को ना सुनना ह सेकेंड पाइंट पड़ाई अच्छी रीती पड़कर अपनेको राजाओं का राजा बनाना ही इस पुराने शरीर और पुरानी दुनिया में अपनेको टेंप्रोरी समझना ही वरदान ज्ञान अम्रुद से प्यासी आत्माओं की प्यास बुझा करें तुरुक्त करने वाली म महान पुन्य आत्मा बवत किसी प्यासे की प्यास बुझाना या महान पुन्य है जैसे पानी ना मिले तो प्यास से तडपते हैं ऐसे ज्ञानाम्रुद ना मिलने से आत्माओं दुख अशांती से तडप रही है तो उनको ज्ञानाम्रुद देकर प्यास बुझाने वाले ब बोजन काने के लिए पुर्सुत निकालते हों क्यूंकि अवश्यक है ऐसे याँ पुण्य का कार्य करना भी अवश्यक है इसी लिए याँ चांस लेना ही समय निकालना ही तब कहेंगे माहान पुण्य आत्मा श्लोगन बीती को बिंदी लगाकर हिम्मत से आगे बढ़ो तो बा अपकी मदद मिलती रहेगी अच्छा ओम शांती